दिली में इस वक्त उत्तर पश्यम दिशा से आ रही बरफीली हवाओं ने खंड़क बला रखी है अगले तीन दिनों तक मौसम विभा की ओर से अनमाल लगाया गया है कि इसी तरह की स्थिती जो है वो बनी रह सकती है आज के लिए मौसम विभा की ओर से कूल डे का यलो अलर्ट भी जारी किया गया है और तस्वीरे क्या है हम फिलहाल गर्तवपत पर मौझूद है और आपको राश्पती भौन की तस्वीरे आपको दिखाना चाहेंगे कि जो फॉग है उतनी चादर में साफ तोर से जो राश्पती भौन है वो लिप्टा हुआ नजर आएगा हुआ नजर आएगा अगर तापमान की बात पर तो मौझूद विभाग के अंसार आज का जो अधिक्तम तापमान है वो 16 डिग्री सेल्सियस के आस पास रह सकता है और नियूंतम तापमान आज डिग्री सेल्सियस के आस पास तक जा सकता है इसके लावा येलो एलेट भी मौसल विभाग की ओर से जारी किया गया है कोल डे को लेकर लेकिन हवाएं चुकी चल रही है जिसके बाद अगर AQI की बात करें तो AQI में मामूली सा सुधार जो है वो साथ और से देखने को नजर आ रहा है दिल्ली का जो एवरेज AQI है CPCB के आपलों के अनुसार वो हम आपको अपने फोन की स्क्रीन पर दिखाएं तो ये जो आम तोर से साड़े 300 या 300 के पार रहता था वो अब घटकर 274 पर आ गया यानि कि जो ये बरफिली हवाय है वो एक तरह से राहत की सास दिल्ली वासियों के लिए लेकर आई है इसके अगर अलग-अलग इलाकों में बात की जाए तो इस तक्रीमन सभी इलाके जो रहते थे आम तोर से हम बीते कई दिनों से देख रहे थे वो साड़े वहाँ पर एवरेज एक्यूआई साड़े 300 के आसपास बना रहता था लेकिन कई इलाकों में ये 200 से कम आपको नजर उससे दिल्ली NCR में रहने वाले लोग काफी ज़्यादा परिशान हो रहे हैं खासकर सुबह के समय जब ये शिदलहर चलती है और तापमान भी कम रहता है तो उन्हें काफी ज़्यादा समस्याएं होती है और वहीं जब पूरा भी अपने पैर पसारता है सुबह के समय तब ये समस्याओं का जाफा काफी ज़्यादा हो जाता है क्योंकि चाहे वो चौपहिया गाड़ी जो ड्राइब कर रहे हैं लोग या फिर टूविलर जो लोग चला रहे हैं उनको भी गाड़ी चलाने में भी समस्याएं आती है लेकिन आने वाले दिन दिल्ली वासियों के सब्सक्राइब के साथ देवांकर तिवारी अबेपी नियूज दिल्ली